दोस्तो लर्न इंडिया कैडमी की यूट्यूब चैनल में आपका भूद भूद स्वागत है इस वीडियो में हम क्लास 12 की चैप्टर 1 इटे मन के तता अस्कियां हडपा सब्विता के बारे में जानेंगे दोस्तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें इस्तमाल नोट्स आपको ना केवल पूरे चैप्टर को समझने में साहिता करेंगे बलकि बिना रटे आप सारे कोशन के आंसर दे पाओगे जिस तरह से मैंने साइंटिफिक तरीके नोट्स बनाए है शायद ही वो आपको कहीं और मिलेंगे इस चैप्टर के खतम होने के बाद में आपको सिर्फ एक पेश का पूरे चैप्टर का माइंड मैप दूँगा जो आपको पूरे चैप्टर को मुझबानी याद करने में सहयता करेगा अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे और एसास हो कि मैंने इन नोट्स पर मैनत किये तो मुझे सपोर्ट करने के लिए ताकि आने वाले समय में इससे भी अच्छी वीडियो आ सके तो चैनल को सब्स्राइब जरूर करना तो चलिए श्चार्ट करते हैं तो पहला इंट्रोडक्शन से श्चार्ट करते हैं हर सब्स्राइडिंग का एक माइंड मैप होगा उसके अब पूरा एक्स्प्लेंग आपको जैसे इस तरह से मिल जाएगा तो चलिए, श्चार्ट करते हैं विशिष्ट पूरावस्तू तो हडपा सब्वेता की जो विशिष्ट पूरावस्तू है विशिष्ट पूरावस्तू मतलब होता है जो उस समय की जो रहने वाले लोग थे वो जिन चीजों का स्थमाल करते थे जानवरों की चित्र और एक ऐसी लिपी की चीन जीने अभी तक पढ़ा नहीं जा सक है, तो अलग-अलग जो जानवर हैं, उनकी चित्र बने हुए हैं, और एक ऐसी लिपी, मतलब जो लेंग्वेज है, हाँ, स्क्रिप्ट का जाए, तो उनको चीन लगे हुए हैं, जिसे आज सब कोई पढ़ नही आखे हें, तो उनकी जो अवास थे, उनके जो म्रिदभार्ड, म्रिदभार्ड बत्बर्च जो बरतन वो यूज उस करते थे, उसे म्रिदभार्ड का जाता है, आभूषन,《ओर्नामेंट्स》 जो है, उनसे हमार को उनके बारे में जानकाड़ी मिलने में हसानी होती है, उनके हडपा नामा की स्थान जही है संस्कृति पहली बार खोजी गई तो यह संस्कृत जी जो है हडपा नाम की जो स्थान है उदर यह संस्कृति पहली बार खोजी गई थी और इस संस्कृति का जो काल निर्धारण है वो माना जाता है कि आज से 2600 साल पहले से 1900 इसापुर्व के बीच जो यह संस्कृती भारत में विदमान थी तो हडपा सभ्यता का नाम करें हडपा सभ्यता क्योंकि सभ्यता के साक्षे सर्वप्रतम पाकिस्तान इस्तित हडपा नामक स्थान से प्राप स्थलते प्राप्त हुए ठीक है तो यह सभ्यता है उसके साक्षे पर्मान है जो प विकास है वो सिंदु नदी की किनारे हुआ, सिंदु नदी की किनारे जो इसका विकास हुआ है, सिंदु नदी की किनारे पनपी तो इसलिए सिंदु घाटी सब्वेता का जाने लगा, तो सिंदु नदी जो है, वहां की जो भूमी है, वहां की जो लैंड है वो बहुत उपज तो इस सब्वेता में कांसे का भोतियात परियोग किया गया है, उसमें कांसे जो है उसका भोछ ज़्याता परियोग किया गया है, इसलिए इसे कांसे यूगिन सब्वेता भी का जाता है, कांसा मतलब यह कांसा बनता है, टीन और तांबे को मिलाकर यह बनता है कांसा, तो इसल सब्यता से पहले और बाज में भी संस्कृतिया अस्तित्व में थी जिने क्रमशा आरंबिक तता परवर्ति हडपा का जाता है तो ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ इस सब्यता से पहले कुछ ना हो तो उससे पहले भी जो सब्यता थी उससे नाम देने के लिए हडपा का गया तो इस इसे विक्सित हड़ापा संस्कृति भी का जाता है तो जो आरंबिक थी और इसके बाद वाली जो ही उन दोनों से अलग करने के लिए इसे विक्सित हड़ापा संस्कृति भी का जाता है क्योंकि इसे विक्सित इसलिए का जाता है जो आप इंग्लिश में पढ़ रहोगे तो BC लिखा रहता है हिंदी में इसा पुर्व लिखा रहता है इसा पुर्व तो उसका मतलब क्या होता है कि अभी जैसे उपर भी लिखा आया यहां पर कि यह संस्कृति का काल निर्धान 26 से 1900 इसा पुर्व के बीच हुआ तो यह इसा पुर्व का मतलब क्या होता है तो इसा पुर्व का मतलब होता है बिफोर क्राइस जो है इसा मसी जो है उनसे जनम से पहले का जो काल था उसे इसा पुर्व का जाता है इसी तरह एडी एनो डोमेनी हाँ जो हिंदी में का जाता है इसवी तो इसा मसी की जनम की वर्ष से जो आज का वक्त चल रहा है उसे इसवी में गिना जाता है हाँ जैसे अलग-अलग इसवी की नहीं गई जब इसा मसी की जनम की बाद वाले काल से जब उनका जनम वह जो समय चला उसे इसवी का गया आज खेल AD की जगह CE और BC की जगह BCE का प्रियोग होता है तो जो AD है वो CE बन गिये और BC है वो BCE बन गिये CE का मतलब होता है Common Era और BCE का मतलब होता है Before Common Era तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो आरंभ, फर्स्ट पॉइंट इस शेत्र में विक्सित हडपा से पहले भी कहीं संस्कृतिया अस्तित्र में थी तो यह जो शेत्र है मैंने आपको बता है विक्सित हडपा से पहले भी संस्कृतिया थी वो अपने किस चीज के लिए जानी जाती थी वो जानी जाती थी हमने विशिष्ट मृद्भाड शेली के लिए मतलब जो विशेष्ट परकार के उनके पॉट्स थे बढ़तन थे उसके लिए वो जानी जाती थी और इसी तरह क्रिशी पशुपालन और कुछ शिल्पकारी की हाँ से साक्षे प्राप्तु हैं कि वो फिशी करते थे खेती करते थे पशुपालते थे और शिल्पकार थे हैं आपर और जहां कि जो बस्ती है वो छोटी बस्ती है कोई बड़े बड़े नगर नहीं है छोटी छोटी बस्तियों में यहां के लोग रा करते थे और बड़े हकार की संरचनाई लगबन ना के बराबर थी कि कोई बड़े हकार की संरचना नहीं है मगर आप जब विक्सित हडपा संस्कृती के बारे में पढ़ोगे अभी आगे आगे तो उसमें देखो कि आप पर बड़े हकार की बहुत सारी तो यहां पर बड़े पिमारे पर जलाई जाने के संकेत मिलते हैं, इसके साथ कुछ ऐसे स्थालते हैं, वहां स्याग दिये गए, उसमें जब एक समय आया, जब उसमें गैप था, ऐसा माना जाता है कि जब आरंबिक हडपा और हडपा सब्वेता के भी पूरा समय का अंतराल जब वह दूसरे हडपा संस्क्रिती अस्तित्वम में आई, तो जहां पर जब जलाए गए, जब लोगों ने स्याग आए, उसके बाद फिर वहां पर लोगों ने रहना शुरू करा और विस्तित हडपा संस्क्रिती का विकास हुआ, तो यह इसके बारे में था, दूसरा का देखिए, दोस्तों क्या वायदा होता है, यह आप पूरे के पूरे हैडिंग है, उसे दिमाग में बिठा सकते हैं, यह अट्रेक्टिव होती, इसके लिए अलग-अलग पैन का यूस्थ करिए, मैंने अलग-अलग पैन का यूस्थ किया है, मगर यहां पर पोटो खीचन करते हैं, वो खाते हैं क्या थाया, किस तरह अपना खाना प्राप्ट प्राप्ट करते, तो पेडर पोदो और जानवरो से, जो पेड़ पोदो से प्राप्त उत्पात जो पेड़ पोदर से फल मिलते हैं सबजियां मिलते हैं जानवरतों से जो जो उसपाद मिलत थे उनसे वो अपने जीवन निरवाध करते थे वहां से घडपा सिब बैता थे हमें अनाश की दाने मिलें उन में कौन कौन से दाने हैं जो, डाल, सफेज, चना, तिल तो ये सारे मिले हैं इसके साथ बाजरे के दाने मिले गुजरात में चावल के दाने हमें कम पाए गए हैं इसके साथ जो है पालतु जानवर भी मिले हैं जैसे मवेशी, भेड, बक्री, भेंस, सूर चीजे सारी पाला करते थे वो इनसे अलग-अलग उत्पात प्राप्त किया करते थे जानवरों को चोर फूट के रूप में माना जाता कि खाने के लिए ये कभी भी ने कुछ भी मिल जाता मास मिल जाता इनसे प्राप्त उत्पात जैसे गाएं से दूद मिल जाता है इसलिए अलग-अलग जानवर अलग अलग चीजे जो है चीजों से प्राप्ट करते थे वो अलग-अलग जानवरों से इसी तरह जंगली प्रजातियां भी मिली है जैसे वरहा वरहा मतलब सूर, हीरण और गड़ियाल के हडिया मिली है इसके ओपर देखिए दोस्तों बहुत important question भी बनता है कि हडपा सब्वेता के निवासियों के जो है निर्भा के तरीके बताईए तो इसके ओपर question का answer ये पूरा point में मैंने दे रखा है वीडियो को पूरा देखना क्योंकि नहीं तो आप बहुत कुछ मिस कर जाएंगे आगे बहुत अच्छे अच्छे mind map भी आएंगे तो चलिए देखा फ़स्ट है हडपा सब्वेता के निवासि कहीं परकार के पेड़ पोदों से प्राप्त उत्पाद और जानवरों जिनमें मचली भी शामिल है से प्राप्त भोजन करते थे तो यहां के जो निवासि से पेड़ पोदों से जो उत्पाद मिल रहे हैं जानवर है जानवर जिनमें मचली भी शामिल है मचली खानी के लिए यूज़ करते थे तो उससे अपना भोजन करते थे तो पहला पॉइंट तो यही हो गया कि इन सबसे वो अपना भोजन करते थे हड़पा स्थालों से मिले अनाश की दानों में अब हड़पा किस स्थाल है वहां से अनाश की कौन-कौन से दाने मिले है ग्याउं, जो, डाल, सफेज चना, बाजरा, गुजराफ से मेरा चावल कम पाई गहें ये उपर बैने दोनों बताई दिये थे खड़ापास तालों से मिले जानवरों के अडियों में मवेशी, भैड, बकरी, भैं, सुवर मिली है जो पूरा प्राणी विज्यानी, जो इनका अध्यान करते हैं, जीव पुरातद वीदो द्वारा किये गए, अध्यानों से संकेज मिलता है कि ये सभी जानवर पालतू थे जो है, इन्हें ढूंडने के लिए भी अलग-अलग ब्राण्च है, जो इन सब पर कारे करती है, पुरा प्राणी विज्यानी है, जीव पुरातद वेद है, तो उन्हों जब अध्यन करा तो उससे पता चला कि सारे जो जानवरे पालतू थे, जो मवेशी है, जिसमें गाए गाएं हो गई है, यह सारे बैल हो गए, हाँ यह साब आते है मवेशी में, जो इन्हें पाला जाता है कैटल, भेड होगी, बक्री होगी, भैंस होगी, सुवर होगी, सुवर को भी वो पाला करते थे, इसके साथ जंगली प्रजातियों, जैसे जंगली प्रजातियां भी मिल हम यह नहीं जान पाएं कि हरपा सब्वेता के रिए निवासिष्टुम इन जानवरों का शिकार करते थे अध्वा अन्य खेटक समुधायों से इनका मास्ट प्राप करते थे अभी तक इसका कोई प्रमार नहीं मिल है क्यों खुद इनका शिकार करते थे, खुद इनको हंट करते थे या बाकी जो खेटक समूद आये थे, जो इनका शिकार करते थे, उनसे इसका मास प्राप करते थे, तो मचली तरह था पक्षियों की हडियां भी मिली है, मचली की मिली है, पक्षियों की मिली हडियां, तो यह प प्रोधोगी की, वो अपने जो खेतों में किस तरह की टेकनोलजी यूज़ किया करते थे, जैसे वो बैलो का परियोग करते थे, हाँ, जो बैलो का परियोग गया, उसमें मोरों पर रिखांकन जदा मृर्ड मूर्टी है, मोरों जो थी, उनकी जो शेंप थी, उसके उपर जो चित्र बनी है, हाँ, उसका जो रिखांकन हो रखा है, और जो मृर्ड मूर्टी है, मतलब जो कच्छी मिट्टी की जो मूर्टी है, टेरा कोटा स्कल्प्चर जिसे का जाता है, उससे पतर चलता है, कि वो बैलो का परियोग किया, करते होंगी, कि वो उससे परीचिस थी, हा दीखी दोस्तों, बनावली हर्याना, बनावली जो हर्याना में इस तरह याद रखना जरूरी है, क्योंकि जब आपको मैप आएगा, उसमें आपको यह बलना पड़ेगा, कि बनावली हर्याना में है, इस तरह काली बंगन राजिस्थान में है, जगाओ के नाम भी याद र कि वहाँ पर जूते हुए खेत है उदर साक्षे उसा परमाण प्राप्त हुए इससे पता चलता है कि वह हलका पजियों किया करते होंगे दो फसले होगाना इस तरह खेत में हल्की रेखा है समकोंड पर एक दूसरे को काट ती है तो इससे पता चलता है कि वह दो फसले होगाया करते थे इसी तरह सिंच आई जो है शोत्रुगई, जो शोत्रुगई जो नामख जगाए, जो अफगानिस्तान में वहान पSOप्चे परब्ठ वे हुए है पंजाब और सिंध में कोई परमाण परब्ठ नE गुआ इसी तरह दोलावीर Georg गुजरात में जगाई वहाँ पर जलाशी मिला तो इससे पता चलता है कि वो स्खेतों की सिंचाई करने के लिए जलाश्यों, नहरों, कूओ, इन सब का स्थमाल करते होंगे तो अनाज के दानों से क्रिशी के संकेत मिलते हैं पर वाक्त वे क्रिशी वीडियों के बारे में सपष्ट जानकारी नहीं है जो अनाज के दाने मिले हैं उससे पता तो चलता है कि क्रिशी के संकेत मिल रहे हैं कैसे ही क्योंकि देखो अनाज बिना किसी क्रिशी के आएगा नहीं उगाना पड़ेगा तब ही आएगा तो इससे बतने दलते हैं कि रिशी तो करते ही होंगे पर किस तरह की विदियो को अपनाते होंगे इसके लिए इस तरह की कुछ पर्ष्ट जानकरी क्लियर इंफॉर्मेशन नहीं मिली है बैलो का परियोख फॉस्ट पॉइंट मोरो पर किये गए रिखांकन तथा मिली मूर्तिय यह इंगित करते हैं कि व्रिकशप के विश्य में जानकारी थी मतलब कि महरों पर जो रिखांकन है और जो म्रिण मूर्थी है हाँ रिखांकन कर रहा है म्रिण मूर्थी है जो है टेराकोटा स्कल्प्चर जो है मिट्टी के जो है टोई बनाए गए जो है मूर्थियां बनाई गई है तो उससे पता चलते हैं कि विक्षप बैल उसके बारे में उनकी जानकारी थी और इस अधार पर पुरा तद्वीद ये मानते हैं कि खेत जोतने के लिए बैलों का परियोग होता था तो इस अधार पर उन्हें लगता है कि बैलों का परियोग किया जाता होगा क्योंकि उसके बारे में जानते से इसी तरह हलका परियोग चोलिस्तार और बनावली हर्याणा में मिट्टी से बने जो हलके प्रतिरूप मिलें तो हलका परियोग करते होंगे चोलिस्तान नाम की जगह बनावली जो हर्याणा में वहां से मिट्टी से बने जो हलकी जो मोडल मिले हैं इससे पता चलता है कि वो हलका परियोग करते होंगी जो खेतों में अपने जो हलका परियोग करते होंगी इससे पता चला काली बंगन जो राजिस्थान में जो जगह माँ पे जुते हुए हेतों का साक्षे भी मिल गया उदर पर माण भी मिल गया त इसी तरह दो फसले उगाना, एक तो सली बंगर में खेत में हलकी रेकर समकॉन पर एक दूसरे को काटती थी, इस तरह नुमान लगाया जाती थी, जिसको बारे मैंने उपर एक्स्प्लेइन भी कर आपको, इसी तरह फसलों की कटाई के उजारों की जानकरी प्राप्त नहीं गुजरा, धोला, वीरा से जलाशे मिलें, जिससे यह नुमान लगाया जाता है कि सिंचाई के लिए इनका परियोग करते थे, तो अथा यह नुमान लगाया जाता है कि अर्दशुष्क, शेत्रों के कारण सिंचाई, नहरों कुओ और जलाश्यों से की जाती होगी, तो यह आपर माना जाता है कि सिंचाई के लिए ऐसे अलग अलग जगाओं पर, सिंचाई के लिए नहरों कुओ और जलाश्यों से की जाती होगी, सिंचाई, नहर, कुओ और जलाश्यों से, अब देखिए, एक बहुत important question है, जो आपकी textbook का ही question है, question number 6, मोहन जुदाडों की कुछ व मैं थोड़ा कर देता हूँ, ये एक नियोजित शहरी के इंदर था, पूरी योजना बनाई की थी कि शहर का निर्माण इस तरह से किया गया था, उस समय एक शहर बनाया गया था, जिसका निर्माण किया गया था, शहर दो भागों में विभाजित था, इन सबका में एक detail explanation द वो जो है कहीं बड़ा था मद्दुर्ग छोटा था और इसे पुरा तद्वीदों ने निचले शहर दुर्ग का नाम दिया है इसी तरह इटो का निर्माड तो इटो को धूप में सुखा कर रच भट्टी में पका कर बनाया जाता था वहाँ पर पकी इटे बनाई जाती है इटो की साइज भी रहता था जैसे लंबाई और चुड़ाई की क्रमशा चार गुनी और दो गुनी होता था इसी तरह नालो का निर्माड तो नालो को इग्रीट पदर्थी में बनाया गया था अब ग्रीट पदर्थी क्या है कि इस तरह मालो यह है सामने इथर ऐसे करके य उन्होंने पूरी प्लैनिंग करी थी तो इससे जबकि आप आरंबी खडपा देखेंगे परवर्थी खडपा देखेंगे उस तरह की टेकनोलोजी नहीं थी महर यहां पर यह सारी मिलती है तो यह पूरा योजना से बनाया गया शेहर था मोहंजो दाड़ो और आगे जो है ग्रैस थापाते है उनको स्थापना करने की जो प्लैनिंग की की जो क्या थी निचला शहर है जो नीचे का शहर है जो शहर दो भागों विवाजी था एक शहर और निचला शहर और दुर्ग अब यह निचले शहर की बात हो रही है तो इसमें जो है निचले शहर का पर यह ख भवनों के रूप में बसाया गया था रहने वाले भवनों के रूप में आंगन के चारोर कमरे बनाए गये थे इस तरह का पूरा प्लैनी त्यार की गई थी और इन घरों में अलग से स्नान घर वे सीडियां भी मिलती है सनानगर वैसे लिए हर गर में एक सनानगर होता था उस समय अपने आप में ये बड़ी बात थी आज भी भारत के कहीं गावों में आप देखोंगे टोयलेट की विवस्ता नहीं होती थी कुछ समय पहले तक तो उस समय ऐसे समय में जब कोई टेकनोलोजी नहीं है हर गर में सना यहाँ पर रखा जाता था अन जहां पर रखा जाता ओगा उसे माल गोदाम का जाता है इसके साथ विशाल सनान घर भी था तो इसका परियोग सारवजनिक परियोजनो जो कोई सारवजनिक रूप से function होता था उससमें कर जाता था विशेश अनुष्ठानीक सनान के लिए तो जो सनानागार है उसका जो विशेश अनुष्ठानी के सनान के लिए परियोग किया जाता था कि कोई विशेश अनुष्ठान हो रहा है उसमें सनान करने उसमें नहना है बड़े-बड़े पुरोईतों को ऐसे तो उसमें इसका परियोग किया जाता था तो यह पूरा इसका जो है mind map था आप इसे अपनी copy में बनाए अलग-अलग रंगों का use करें तो आप देखेंगे कि आपके धिमाग में पूरा question बैठ जाएगा आपको हर चीज रटने की जो रटने पड़ेगी सब कुछ यह एकदम बैठ जाएगा देखें अब आते हैं इधर मोहन जुदाड़ो एक नियोजिस शेहरी के इंदर पर कि मोहन जुदाड़ो अब जैसे मैंने आपको 6 point दिये इसमें पहले point पर इसमें discuss करते हैं इसमें इटो का निर्माण भी आएगा वो सब कुछ आएगा तो मोहन जुदाड़ो जो था एक planning के द्वारा जो है शहर का निर्माण किया गया था तो मोहन जुदाड़ो तो जो है सस्ते प्रसिद पुरास्थल जो है वो है मोहन जुदाड़ो जो पुरास्थल के बारे मैंने बताया था तो इस सस्ते का विभाजन था एक छोटा लेकिन उचाई पर बनाया गिए जिसे पुरातज वीदों ने दुर्ग का नाम दिये चोटा मगर उचाई पर बनाया गिए दुर्ग और दूसरा कहीं थी बढ़ा है मगर नीचे बनाया गिए जिसे पुरातज वीदों ने निचले शेयर का नाम द होता था इसके बारे में पहले भी बता दिया है तो एक नियोजी शहरी के इंदर था शहर दो भागों में विभाजी था एक छोटा लेकिन उचाई पर बनाए गया जिसे पुरात्य दुवीदों ने दुर्क का नाम दिया है दूसरा कहीं अधिक बड़ा लेकिन नीचे बनाए इसके लिए करस्ण रचनाव के कचीडों के चभूते पर बनी थी और इसी तरह दूर्क को दिवार से घेरा गया था जिसका अकिसे निचले शहर से जो अलग किया गया था और इसी तरह निचले शेर को भी दिवार से घेरा गया था हाँ इटो का जो है निर्मार जो तीसरा पोईट है तो इटो को धूप में सुखा कर रत्वा भट्टी में पका कर बनाया जाता था उनका निश्ची तकार होता जिसमें लंबाई और चुडाई की लंबाई और चुडाई उचाई की क्रमशा चार गुनी और दो गुनी होती थी आप देखें को यह कितना असान हो जाएगा सब चीजों को याद रखना माइंड मैप से सब कुछ से तो यह वाला जो है पार्ट वन है अगला पार्ट टू लाऊँगा उससे में आगे एका डिस्कुस करेंगे कोई मेल लिए आपके मन में कोई सुझावो कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको लगाओ सच मुच की इसमें महनत लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें देखने के लिए धन्यवाद वीडियो को लाइक और शेयर करें अगली वीडियो में मिलते हैं बाई बाई